Hello guys, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी nihari masala बनाने की रेसिपी। अगर आप एक बार ये nihari masala बनाकर रख लेंगे तो आपको बाहर से nihari masala मंगाने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं पड़ेगी और आप ये nihari masala बनाकर घर पे चार से पाँच महीने के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। ये बिल्कुल ख़राब नहीं होता है और homemade nihari masala से आपकी nihari बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी और डिलीशियस बनेगी। तो चलिए गाइस देख लेते हैं homemade nihari masala बनाने के लिए हमें किन किन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है। तो nihari masala बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ मैंने दो बड़ी इलायची ली हैं, पंद्रह से बीस लौंगें ली हैं, तीन दालचीनी के टुकड़े लिए हैं, चार पीपली ली हैं, एक छोटा टुकड़ा जायफल का लिया है, दो जावित्री के फूल लिए हैं, दो बादियान के फूल लिए हैं, एक टेबल स्पून भर के मैंने काली मिर्च ली है, चार से पाँच छोटी इलायची ली हैं, दो टुकड़े सौंठ के लिए हैं। इन सब मसालों को हमें अच्छी तरह से मिक्सर ग्राइंडर में ग्राइंड कर लेना है। मैंने रिसेंटली ही homemade nihari masala से बनी nihari की रेसिपी अपलोड की है। मैं आपको वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी गाइज़। और यहाँ मैंने दो टेबल स्पून ज़ीरा लिया है। यहाँ मैंने सफ़ेद ज़ीरा लिया है। अगर आप चाहें तो एक टेबल स्पून सफ़ेद ज़ीरा और एक टेबल स्पून काला ज़ीरा भी ले सकते हैं। और मैंने यहाँ दो टेबल स्पून सौंफ ली है और दो टेबल स्पून भरकर मैंने यहाँ साबुत धनिया ले लिया है। अब मैं इन सारे मसालों को मिक्सर ग्राइंडर में ग्राइंड कर लूँगी। हमने इसका एक फ़ाइन पाउडर बना लेना है। हमें इसे बारीक पीसना है। अगर आपका मसाला ज़्यादा बारीक ना पीसे तो आप इसे स्ट्रेनर की मदद से छान भी सकते हैं ताकि ये एकदम बारीक हो जाए। तो देखिए गाइस, मैं इसे एक जार में कर लूँगी। अब मैं इसका एक पाउडर बना लूँगी। मैं इसे अच्छी तरह से पीस लूँगी। देखिए गाइस, ये बिल्कुल एक फ़ाइन पाउडर बन चुका है। अब मैं इसे एक प्लेट में कर लूँगी। देखिए ये अच्छी तरह से बारीक हो चुका है। अब मैंने यहाँ कुछ मसाले लिए हैं। एक टेबल स्पून लाल मिर्च ली है, एक टेबल स्पून नमक लिया है और हाफ टेबल स्पून यहाँ मैंने हल्दी पाउडर लिया है। अब मैं मसालों को अपने nihari masala में मिला दूँगी और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। अगर आप चाहें तो इसमें हाफ टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, ये ऑप्शनल है। इससे nihari का कलर और ज़्यादा अच्छा आएगा। गाइज़, ये मैंने वन के जी गोश्त का nihari masala बनाया है। अगर आप ज़्यादा बनाएंगे तो आप इसकी क्वांटिटी डबल कर लेना और अगर आप हाफ़ के जी बनाएंगे तो आप इसकी क्वांटिटी हाफ़ कर देना। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को SUBSCRIBE कीजिए। मैं फिर हाजिर होंगी आपके लिए एक और वीडियो के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।